जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, study for civil services का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप study for civil services के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेज करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप gyan sir जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20% फीस तुरंत माफ हो जाएगी, मतलब 20% डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। Gyan sir लिखना है, normally gyan sir, small letter में है सब कुछ, कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं, सिर्फ gyan sir, G Y A N S I R. इस तरह से अगर कूपन कोड लगाते हैं आप ऐप में बाई करने से पहले जो अप्लाई कूपन वाले में आता है तो 20% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। वीडियो देखिए।
नमस्कार दोस्तों दोस्तों वर्ल्ड Geography का एशिया का आज लास्ट लेक्चर है। एशिया के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक मैंने सब पढ़ा दिया आपको, तो इसको PLAYLIST मैंने बना दी है वर्ल्ड Geography की पूरी। R O R O U P P C S के लिए हम लोग कर रहे हैं वर्ल्ड Geography, तो इसको अच्छे से डेली फॉलो करिए और अच्छे से फिर इसका QUIZ लगाइए। हमारे study for civil services का QUIZ लगा लीजिए, TEST SERIES लगा लीजिए, तो सब कुछ आपका फिर पक्का हो जाएगा, एक ही जगह से आपकी कंप्लीट तैयारी हो जाएगी दोस्तों। तो आज का टॉपिक शुरू करेंगे चाबहार पोर्ट से। तो पहले मैप देखते हैं। तो ईरान में चाबहार पोर्ट है, आपने देखा होगा काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में ये रहा है। भारत ने जो पहला इसका इनॉग्रेशन करा था चाबहार पोर्ट का, फर्स्ट फेज़ का, दिसंबर 2017 में शुरुआत करी थी और भारत ने 500 मिलियन डॉलर इन्वेस्ट करने का क्या करा था, कमिट करा था ईरान से, ठीक है। अब क्यों करा था, क्योंकि देखिए पाकिस्तान से तो हमारा ट्रेड है नहीं, मुंबई के थ्रू हम डायरेक्ट चाबहार पोर्ट पे जाएँगे, फिर लैंड रूट के थ्रू हम अफगानिस्तान के काबुल से कनेक्ट कर सकते हैं, ईरान से कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, और फिर यूरोप के थ्रू भी कनेक्ट कर सकते हैं थ्रू ईरान, है ना। पाकिस्तान को बाईपास करने का काफ़ी अच्छा तरीका था ये। तो कहाँ पे है ये, ईरान में आपको दिख रहा है ना, ईरान में है। तो it is situated in Sistan and Baluchistan province in south Iran on the Gulf of Oman. मतलब ये जो गल्फ ऑफ ओमान आप जानते हो ना, हिंदी में इसको क्या बोलते हैं गल्फ ऑफ ओमान को, ये ओमान की खाड़ी है ना, ओमान की खाड़ी में है। आप मैप्स देख लो, ईरान भी बोल दोगे ना, साउथ ऑफ ईरान, तो भी चल जाएगा। और ये दिख रहा होगा पाकिस्तान का ग्वादार पोर्ट, इससे बहुत ही करीब है, ये 70 किलोमीटर के आसपास है। तो पाकिस्तान के ग्वादार पोर्ट के ही नज़दीक है ये, ठीक है। इसके थ्रू हम अफगानिस्तान से कनेक्ट करते हैं, अफगानिस्तान की काबुल से लैंड रूट के थ्रू। बस इतना आपको याद रखना है, ठीक है, कि ईरान, अफगानिस्तान और इंडिया के ट्रेड को ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज देख लेते हैं। चलिए पहले इसका मैप दिखाता हूँ आपको। दोस्तों स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज ये दिख रहा होगा आपको, ये देखिए, ये गल्फ ऑफ ओमान यानी ओमान की खाड़ी, और ये जो पर्शियन गल्फ है, है ना, फारस की खाड़ी जिसको हिंदी में बोलते हैं, पर्शियन गल्फ या फारस की खाड़ी, और गल्फ ऑफ ओमान, इसको देखिए कनेक्ट करता है। बहुत ही बिजी ट्रेड रूट है, आपको पता है ये सब ऑयल रिच कंट्री, यहाँ से ऑयल का ट्रेड बहुत ज़्यादा होता है, तेल का। और फिर ये अरेबियन सी यानी अरब सागर को भी जोड़ती है स्ट्रेट ऑफ हार्मोज। तो पर्शियन गल्फ भी याद रखिएगा, आपसे देश भी पूछ सकता है कि पर्शियन गल्फ से कौन-कौन से देश बॉर्डर शेयर कर रहे हैं, तो ईरान है, ठीक है। आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, देखिए इराक भी दिख रहा होगा, इराक है, कुवैत है, बहरीन है, कतर है, सऊदी अरेबिया है, यूएई है और ओमान है, ठीक है। इसको याद रखिएगा गल्फ ऑफ ओमान इसलिए क्योंकि ओमान यहाँ पे भी थोड़ा आ जाते हैं आइलैंड। तो ये सब पर्शियन गल्फ की कंट्रीज़ हैं, याद जरूर रखिएगा, आपसे पूछ सकता है। और ये स्ट्रेट ऑफ हार्मोज है कि स्ट्रेट ऑफ हार्मोज किन दो वाटर बॉडी को कनेक्ट करता है, तो गल्फ ऑफ ओमान या ओमान की खाड़ी और फारस की खाड़ी यानी पर्शियन गल्फ को कनेक्ट करता है और अरेबियन सी को फिर जोड़ देता है उसे, ठीक है। तो ये दो चीज़ें ज़रूर याद रखिएगा।
अब दोस्तों बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है कोरल ट्रायंगल या मूँगा त्रिकोण, है ना, तो इसके बारे में आइए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें देख लीजिए। तो आपको ये दिख रहा होगा जैसे Philippines, Malaysia, Indonesia, Timor Leste, Papua New Guinea और सोलोमन आइलैंड। पहली चीज़ ये इन छः देशों में फैला हुआ है। कौन कौन से छः देश हैं? Philippines, Malaysia, Indonesia, Timor Leste, Papua New Guinea, Solomon Island. ये सब प्रशांत महासागर यानी पैसिफिक ओशन में है। कंट्री, आइलैंड कंट्रीज हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Coral triangle is coral triangle day या मूँगा त्रिकोण डे हम कब मनाते हैं? नौ जून को मनाते हैं हर साल। पहली चीज़ ये याद रखिएगा, कब मनाते हैं? नौ जून को। एक आपने कॉन्गो बेसिन अभी पढ़ाऊंगा अफ्रीका में, अमेजॉन बेसिन सुना होगा, और कोरल ट्रायंगल, ये तीन mega ecological complexes in our planet. इसका मतलब क्या है? मतलब यहाँ पे इकोलॉजी की, इकोलॉजी समझते हो, इतनी ज़्यादा वैरायटी स्पीशीज़ की, इन्वायरमेंट यहाँ पे बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, इकोलॉजी बहुत ही ज़्यादा प्रोडक्टिव है यहाँ पे, ठीक है, इसको याद रखिएगा। अब ये आपको याद रखना कितने देशों में फैला है, तो छः देशों में फैला है, Indonesia, Malaysia, Philippines, Papua New Guinea, ठीक है, सोलोमन आइलैंड, तिमोर लेस्ते, ठीक है, इसको याद रखना। इसमें 1.5% of world total ocean area आता है। अब पूरे ओशियन एरिया का कितना है? 1.5%, बट 3% जो वर्ल्ड का, दुनिया का 30% कोरल्स यहीं पे ही है, जो कोरल है 30% दुनिया का यहीं पे। अब कोरल का मतलब वही प्रवाल भित्ति जिसको बोलते हैं ना, प्रवाल भित्तियाँ, है ना, प्रवाल भित्तियाँ बहुत सेंसिटिव होती हैं। इसको मैं वर्ल्ड Geography में मेंस प्रोस्पेक्टिव से पढ़ाऊंगा कि कोरल ब्लीचिंग कैसे होती है, है ना, कैसे कोरल मरने लगते हैं। अभी आप ये वर्ल्ड Geography की चीज़ें याद रखो। It has a highest coral diversity of the world, दुनिया का सबसे ज़्यादा कोरल की डाइवर्सिटी नहीं, हर टाइप की स्पीशीज़ की डाइवर्सिटी यहाँ पाई जाती है। छिहत्तर percent of the world coral species are found. तो आपको बस छोटा सा याद रखना है, छः देश में फैला है, सबसे ज़्यादा प्रवाल भित्तियाँ यहाँ पे पाई जाती है, दुनिया की सबसे रिच, बस इतना आपको याद रखना है। अब नेक्स्ट, ये भी न्यूज़ से में रहते हैं, हमेशा अवेयर हो गए इनसे, गोल्डन क्रिसेंट और गोल्डन ट्रायंगल के बारे में, हिंदी में भी इसको यही बोलते हैं। अब यहाँ पे ओपियम प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होता है। मैप में देखिए, ये देखिए गोल्डन क्रिसेंट में क्या क्या आ जाता है आपके। गोल्डन क्रिसेंट में ईरान है, अफगानिस्तान, पाकिस्तान। गोल्डन क्रिसेंट में कौन आता है? ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान। और वहीं गोल्डन ट्रायंगल में वियतनाम आता है, लाओस आता है, थाईलैंड आता है और बर्मा आता है। ये किसमें आता है? गोल्डन ट्रायंगल में आता है। किसमें आता है? गोल्डन ट्रायंगल में। तो ये ज़रूर याद रखना, ठीक है। और इनकी राजधानी ईरान की तेहरान, अफगानिस्तान की काबुल, पाकिस्तान की इस्लामाबाद, ठीक है। वियतनाम की पता होगी, हनोई हो जाती है वियतनाम की। लाओस की वियंतियाने, क्या है? वियंतियाने। और थाईलैंड की बैंकॉक, बर्मा की न्यायपितवा, ठीक है। तो ये आपकी क्यों ये फेमस है? ये फेमस है दोस्तों ओपियम ट्रेड के लिए, यानी अफीम की खेती के लिए, और वो भी इलीगल है ना, अवैध अफीम के उत्पादन के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है ये। और ये जो अफीम होती है इसी से ये लोग हेरोइन बनाते हैं, चरस वरस बनाया जाता है यहाँ से, ठीक है। तो इसको याद रखना, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इतने ही से आपका काम बन जाएगा। और जो भी इससे जनरेट होता है वही टेरर फंडिंग होती है यहाँ से, है ना, इलीगल चैनल्स के थ्रू ये पाकिस्तान से मतलब भारत के पंजाब में एंटर करता है। और भारत देख लो पंजाब कितना नशे का अड्डा बनता जा रहा है ना, तो वहाँ के लोगों के थ्रू इलीगल तरीके से खरीदा जाता है और ये पैसा इलीगल टेरर फंडिंग होती है इसका। तो इंटरनल सिक्योरिटी में भी पढ़ेंगे अभी हम जब जी एस फोर करेंगे। तो अभी आप इतना याद रखो जो आपके प्रीलिम्स के लिए ज़रूरी है, बस मोर देन इनफ इसके लिए। अब कजिन सारा लेक बहुत न्यूज़ में रहती है। कजिन सारा लेक कौन सी? कजिन सारा लेक।
अब ये न्यूज़ में बनी क्योंकि कजिन सारा जो है नई खोजी गई है। कहाँ पे है? नेपाल में। कजिन सारा लेक कहाँ पे है? नेपाल में। इसने एक रिकॉर्ड बनाया है वर्ल्ड की हाईएस्ट लेक का, तो आपको याद रखना है। बस सिंपल चीज़, कजिन सारा लेक न्यूली फाउंड है, नेपाल में है, दुनिया की सबसे हाईएस्ट लेक के तौर पे इसको दर्जा मिला है। कहाँ पे है? मनांग डिस्ट्रिक्ट ऑफ नेपाल। कहाँ पे है? मनांग डिस्ट्रिक्ट में है नेपाल के, और सबसे ऊंचे बावन सौ मीटर की हाइट पे है, ठीक है, इसको याद रखना। ऑफिशियली अभी भी वेरीफाई होना बाकी है, तो अभी बस इतना भी याद रखोगे कजिन सारा लेक कहाँ पे है दोस्तों? कजिन सारा लेक नेपाल में। अब इससे पहले अगर बात करें तो जो लैगो है टिटिकाका, लेक टिटिकाका जो है, है ना, लैगो या लेक टिटिकाका बोलो ज़्यादा बेटर है, एंडीज़ में जो अभी तक वर्ल्ड की हाईएस्ट नेविगेबल लेक है। हाईएस्ट नेविगेबल मतलब नौकायान, यहाँ पे सबसे ऊंची लेक है जो यहाँ कहते हैं ये नाव नाव वाव बोट वोट चलती हैं, ठीक है। अभी तक कौन है? लेक टिटिकाका, जो कि एंडीज़ में है। और देश भी पूछ ले तो अभी तो आगे पढ़ेंगे ही साउथ अमेरिका में, बोलीविया और पेरू में है। बोलीविया और पेरू के बीच में पड़ती है लेक टिटिकाका, जो अभी तक की सबसे ऊंची है, पर नई खोज के हिसाब से कजिन सारा लेक है। और दोस्तों बीते दिनों नक्चिवान ऑटोनोमस रिपब्लिक जो है, या इसको नक्चिवान स्वायत्त गणराज्य हिंदी में बोला जाएगा, नक्चिवान ऑटोनोमस रिपब्लिक कहाँ पे है, कौन से देश में? तो अजरबैजान में। ये दिख रहा होगा आपको, ये अजरबैजान है ना, अजरबैजान का एरिया है। अजरबैजान क्योंकि ये है और अर्मेनिया के अंतर्गत ये आता है, तो काफ़ी इसमें क्या चल रही है, डिस्प्यूट चल रहा था, तो इसीलिए ये न्यूज़ में था, ठीक है। नक्चिवान अजरबैजान का ही क्षेत्र है, याद रखना अगर पूछ ले आपसे। नक्चिवान ऑटोनोमस है ये, मतलब स्वायत्तता दे रखी है। तो ये कहाँ पे लैंडलॉक है, ठीक है, अजरबैजान का है। किससे बॉर्डर शेयर करता है? अर्मेनिया, ईरान, टर्की से। न्यूज़ में था ये, तो याद रखना, अर्मेनिया, ईरान, टर्की। ऐसे ही दोस्तों जो कंट्री न्यूज़ में होती है, हम आपको पूरा उसका करंट अफेयर्स देते हैं विथ मैप वीडियो के साथ। जब आप हमारे पेड ग्रुप में आते हैं तो आपको daily current affairs, monthly current affairs, study material के साथ ये सब दिया जाता है, ताकि देख लो आपको इधर उधर से मशक्कत ना करनी पड़े, दिन भर ढूंढोगे या पढ़ोगे। आप सिर्फ और सिर्फ थोड़े से बहुत ही मिनिमम अमाउंट से आप बस एक बार आपने हमारा ग्रुप ज्वाइन करा, अब आपको कुछ नहीं करना, बस डेली जो हम देते जाएंगे बस उसको पढ़ते जाइए। नहीं तो आपके पास इतना समय आप थोड़ी बचा कि आप सब कुछ ढूंढेंगे फिर कलेक्ट करेंगे, समय बहुत वेस्ट होगा, है ना। बाकी आप कर सकते हो, वो आपकी भी मर्जी है, दो तीन चार साल, है ना। अगर आप एकदम एक ही बार में सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो ऐसे ही करना पड़ेगा, आपको एक अच्छे संस्थान से जुड़ना पड़ेगा। खैर आपको ये इतना याद रखना है इसमें, ठीक है। इसमें आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में बहुत कॉन्फ्लिक्ट चलता रहता है, ठीक है। आप कभी न्यूज़ में रहेगा नक्चिवान ऑटोनोमस रीजन या नक्चिवान स्वायत्त गणराज्य, तो अपने आप बता दोगे ये किसका एरिया है, अजरबैजान का, ठीक है। अब किर्गिस्तान के बारे में देख लीजिए, ये भी न्यूज़ में रहता है, क्यों? क्योंकि लैंडलॉक कंट्री एशिया की, सेंट्रल एशिया की ओनली डेमोक्रेसी है, है ना, ओनली डेमोक्रेसी। कैपिटल क्या है इसकी? राजधानी बिश्केक है। और सबसे बड़ा बॉर्डर ये चाइना से शेयर करता है, किससे? चाइना से। और चाइना यहाँ भी रोल और रेड नेटवर्क बना रहा है किर्गिस्तान और उज्बेकिस्तान से होते हुए, ठीक है। अब भैया पड़ोसी मुल्क के बारे में भी देख लेते हैं थोड़ा। पंजाब में सिर्फ चार प्रोविंस है, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, ठीक है, बलूचिस्तान और सिंध। कौन कौन सी? पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, सिंध। एक तो बलूचिस्तान दिख रहा होगा आपको, सिंध दिख रहा होगा, ठीक है, और ये अपना वही गिलगित बल्तिस्तान रीजन, ये सब है, ठीक है। पीओके जिसको आज़ाद कश्मीर ये लोग कहते हैं, गिलगित बल्तिस्तान, जहाँ पे डायरेक्टली इस्लामाबाद का रूल है, neither it's officially listed as territory of Pakistan, अभी तक ऑफिशियली पाकिस्तान में नहीं आती है। यहाँ पे ऑटोनोमस टेरिटरी मतलब स्वायत्तता दे रखी है, ठीक है। तो बस इसको आप इतना याद रखो, खाली पाकिस्तान में पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और सिंध, ये चार एरियाज हैं, ठीक है।
अब ये न्यूज़ में बहुत रहता है, प्रातास आइलैंड बहुत न्यूज़ में है इस बार, है ना। तो प्रातास आइलैंड क्या है भैया, इसको देखते हैं। अब एक बार ये मैप दिख रहा होगा, ये दिख रहा है प्रातास आइलैंड, ठीक है। पार्सेल आइलैंड ये हम लोग अभी ऊपर पढ़े थे, ये भी साउथ चाइना सी में है और यहीं पे ऊपर प्रातास आइलैंड, ठीक है। ये हांगकांग और ताइवान और इन सब के देखो पास ही पड़ेगा, ठीक है। और it is under jurisdiction of Taiwan, ये अभी किसके अंडर में आता है, ताइवान के अंडर में आता है, ठीक है। यहाँ पे कोई एयरपोर्ट नहीं है और कोई परमानेंट इनहेबिटेंट्स भी नहीं है, ठीक है। मतलब यहाँ भी कोई परमानेंटली नहीं रहता है और बहुत ही चाइना के पास है मेनलैंड के और आइलैंड ऑफ ताइवान के देख सकते हो, बहुत ही पास है दोनों के ही, ठीक है। तो ये कभी न्यूज़ में रहे तो पहचान लेना, साउथ चाइना सी में पूछ सकता है, दक्षिण चीन सागर में, ठीक है, याद रहेगा। तो ये दोस्तों एशिया ख़त्म करा हमने, कल से हम ऑस्ट्रेलिया के कॉन्टिनेंट्स की कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जानेंगे। तो कंप्लीट एशिया मैंने इसमें आपको कराया, जो जो चीज़ें अभी तक आ सकती हैं एग्जाम में, जो न्यूज़ में बनी रहती हैं, जो इससे सवाल बन सकते हैं। अब इसको करा, इसके बाद अब आपको QUIZ लगवा दिया जाएगा, है ना, पी वाई क्यू लगा लीजिए और QUIZ लगा लीजिए, बस ख़त्म, इससे ज़्यादा चीज़ें नहीं आती। और जो हाँ करंट अफेयर्स में रहेगा वो आपको दे दिया जाएगा। तो एक बार study for civil services से कॉन्टैक्ट करके आप ये सब वीडियोस की क्लासेस के साथ अपना material पढ़ते रहिए, सिलेक्शन ज़रूर होगा।